हलो दोस्तों आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल में आज मैं बात करूंगे एक ऐसे टॉपिक के बारे में जो आप सोच भी नहीं सकते हैं दोस्तों अक्सर हर घरों में रात में खाने की बात रोटियां बच चाती हैं और उस रोटी को सुबह हम बासी होने के वज़े से खाते नहीं बलकि इसे या तो कूड़ेदान में फैक देते हैं या जानवरों को खिला देते हैं लेकिन आज मैं आपको बासी रोटियों से होने वाले फाइदे बताऊंगी जिसे सुन आप बासी रोटियां कभी नहीं फैकेंगे दोस्तों यूं तो कहा जाता है कि बासी खाना नहीं खाना चाहिए इसमें बहुत सारे किटानू होते हैं जिसकी वज़े से हम बिमार लेकिन दोस्तों मैं आपको बता दूँ कि बासी रोटियों से भी हमें क्या-क्या फाइदे हो सकते हैं लेकिन इसे खाने का तरीका और खाने की टाइमिंग को ध्यान पर रखते हुए अगर आप इसको सही टाइम पे और सही तरीके से खाते हैं तो बासी रोटियों आपके गैस की प्रॉबलम है तो रोजाना सुभध खाली पेट दूद के साथ बासी रोटी का सेवन करने से आपको एसिडिटी से मुक्ती मिलती है साथ ही अगर आप रोजाना दूद और बासी रोटी का सेवन करते हैं तो पेट से जुड़ी कई समस्याओं से छुटकारा मिल जाएगा बासी रोटी डायवेटीज यानि सुगर से ग्रसित लोगों के लिए भी बहुत फाइदेमंद है अगर आपको डायवेटीज है तो रोजाना फीके दूद के साथ बासी रोटी खाने से आपको डायवेटीज में भी बहुत ही मदद मिलेगी अगर आपको BP की प्रॉबलम है यानि Blood Pressure की प्रॉबलम है तो ठंडे दूद के साथ बासी रोटी रोजाना सुबह खाने से आपको BP से छुटकारा मिल जाएगा साथ ही अगर आपके पेट में जलन हो रही हो तो ठंडे दूद के साथ बासी रोटी रोजाना सुबय खाने से आपको पेट के जलन से भी आराम मिलेगा तो दोस्तों ये थे कुछ बहुत ही महत्वपुन उपाय बासी रोटी से अब उमीद करती हूँ कि आप बासी रोटी को कूडे दान में नहीं फैकेंगे या जानवरों को नहीं खिलाएंगे दोस्तों उमीद करती हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज लाइक करें, कमेंट करें अगर आपको हमसे कुछ पूछना है तो आप हमें कमेंट बॉक्स पे कमेंट कर सकते हैं हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले, हम फिर मिलेंगे आपकी प्राब्लम हमारी सॉल्योशन के साथ तब तक के लिए खुश रहे, फिट रहे, हपी रहे, तैंक यू